Hi to all the viewers on the FB. We are waiting. अभी टीटू सिंह अभी सब ज्वाइन करते हैं, then we will share our views. आज आपने क्या क्या किया? और ये आज बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है बिकॉज इसने आप सारे लोगों के व्यूज़ देखे, कॉम्प्लीमेंट्स पढ़े और he is really super excited और इतना खुश हो रहा है सुबह से कि आज मैंने लाइव होना है और सुबह से मेरे पीछे पड़ा हुआ है कि आप शाम को कब हम लाइव होंगे and he is really very excited. Hi to all the viewers. और ये आज बहुत कह लो कि बहुत उदास है। क्यों? क्योंकि इसका गला ख़राब हुआ हुआ है, क्योंकि पीछे इसने दांत जिस दिन से तोड़ा हुआ था तो इसको ठंडी चीज़ें खानी थी और आइसक्रीम होगी, कोल्ड ड्रिंक होगी, ये ले रहा है और इसको कोल्ड ड्रिंक तो हम दे ही नहीं रहे हैं। तो इसने क्या किया पता नहीं कम ने कहाँ से ना वो जो है आइस ट्री बनानी सीख ली है और खूब सारी आइस डाल के ना ये चाय ले रहा है और ना इसका हो गया गला ख़राब। अब इसकी आवाज़ नहीं निकल रही और बोला भी नहीं जा रहा है और बस ऐसे चुप करके बैठा हुआ है। तो मैंने कहा चलो लाइव होते हैं और सबसे बात करते हैं और कुछ टिप्स भी देते हैं सबको। और आज सुबह ये ना सुबह का ना बड़ा साइंटिफिक सा इसका दिमाग आज हुआ हुआ है कि मैंने पता नहीं कुछ इन्वेंट कर देना है कोरोना को मारने के लिए, कुछ मैंने बस कुछ ना कुछ कर देना है। और आज सुबह इसने क्या किया, एक तो इसका गला ख़राब हुआ हुआ था और मैंने देखा कि वॉश बेसिन के पास जाके ब्रश पकड़ के उसको अच्छी तरह से सोप लगा रहा है, रगड़ रगड़ के उसको साफ़ कर रहा है और उसके ऊपर इसने पता नहीं सोप लगाया है, सर्फ लगाया है, खुदा जाने क्या लगाया हुआ था इसने। और मैंने जब पूछा, मैंने कहा टीटू ये क्या हो रहा है? कहता है कि देखिए आप सारी चीज़ें डिसइनफेक्ट कर रही हैं, सब कुछ डिसइनफेक्ट करके यूज़ करना है। तो मैंने सोचा मैं भी अपना टूथब्रश को ना डिसइनफेक्ट कर लूँ। ओ माय गॉड, पता नहीं इसके क्या क्या वियर्ड आइडियाज़ आते हैं दिमाग में, मुझे तो पता ही नहीं लगता कि ये कर क्या रहा है। You need to be very careful and watchful जब ये हमारे आसपास होता है। तो फिर आज हमने क्या किया, इसको बताया कि ऐसे डिसइनफेक्ट नहीं करना है ब्रश को, तो उसके लिए हम आपको टेक्निक बताते हैं। तो फिर मैंने कहा चलो सबको शेयर करते हैं, सबके साथ शेयर करते हैं, सब व्यूअर्स को भी पता चल जाएगा, कोई पता नहीं क्या कौन सा बच्चा किस चीज़ को डिसइनफेक्ट कर दे, कैसे कर दे। शुक्र है इसने और कुछ नहीं ख़राब कर दिया। और देखिए कैसे मुंह लटकाए बैठा, पता ना शरारत की है इसने बड़ी ज़बरदस्त आज, और खुदा खास्ता ये बच गया। अब ये पता नहीं क्या क्या कर रहा था। तो आज हम करेंगे कि डिसइनफेक्ट कैसे करना है टूथ ब्रश को। ये बड़ा नेग्लेक्टेड सा है, लोग क्या करते हैं कि उसको पता नहीं कितने कितने महीने एक तो पहले यूज़ करते रहते हैं। और आप बी केयरफुल एंड वॉचफुल, जब भी आपके जो bristles जो है ना ये नीचे को चले जाएं या मुड़ जाएं तो इट मीन्स भी इस ब्रश को आपने अब फेंक देना है, नया ब्रश लेना है। और ये bristles जो हैं बिल्कुल सीधे स्ट्रेट होने चाहिए।
ऐसे करना, जैसे आजकल सारे सबको बच्चों को भी पता है कि हमने स्टरलाइजेशन करनी है या सैनिटाइज करना है या डिसइनफेक्ट करना है चीज़ों को। तो जो टूथब्रश है इसको कैसे डिसइनफेक्ट करना है और कितनी ड्यूरेशन तक इसको यूज़ करना है उसके कुछ हम टिप्स बताएंगे। सबसे पहले तो ये है कि हम जब भी सुबह मॉर्निंग में टूथब्रश लेते हैं तो उसको हम टैप वाटर के अंदर वॉश करते हैं, उसको थोड़ा सा वेट करके then we apply the paste over it. So आपने जब इसको वॉश कर लिया, पेस्ट लगा ली, after brushing just rinse it very carefully कि कुछ भी उसके ऊपर लेफ्ट ओवर उसके ऊपर toothpaste नहीं होनी चाहिए। और कई बार छोटे बच्चे होते हैं, ऐसे ही पेस्ट बीच में थोड़ी सी पड़ी होती है और वॉश भी नहीं अच्छी तरह से करते और हैंग करते थे, ये नहीं, ऐसे नहीं करना, उसको होल्डर में रख देते हैं। तो आपने उसको पहले जो भी आपका लेफ्ट ओवर पेस्ट है या कुछ भी है वो क्लीन होना चाहिए, क्योंकि जैसे आजकल वेदर जो चेंज हो रहा है, कुछ रेप्टाइल्स आ जाते हैं, जैसे लिजर्ड्स वगैरह आ जाती हैं। तो एक मिनट, इसको लिजर्ड से बड़ा डर लग रहा है और कैसे मासूम सा बन गया लिजर्ड का नाम सुन के। और अब मुझे पता चल गया इसको डराना कैसे है, लिजर्ड से डराना है इसको अब मैंने, तभी ये सीधा होगा, ऐसे ये सीधा भी नहीं होता, पता नहीं क्या क्या ये शरारत करेगा। और तो आपने इसको पहले वॉश करके जितनी भी लेफ्ट ओवर पेस्ट लगी है उसको अच्छी तरह वॉश करके और रखना है। अब there is a big no to keep it in the close cabinet. कभी भी ब्रश को जो है ऐसे क्लोज कैबिनेट में नहीं रखना जितनी देर तक वो ड्राई ना हो जाए। बेटर है कि आप उसको बाहर थोड़ी देर तक ऐसे सीधा रखें और जितने देर तक वो ड्राई नहीं हो जाता उतनी देर तक नहीं रखना, क्योंकि this wait और जो है ना डार्क प्लेस होगी जहाँ पे आप रख रहे हो, वो ब्रीडिंग पॉइंट हो जाता है बैक्टीरिया का वहाँ पे ग्रो करने का। इसलिए आपने बेटर है कि आप उसको पहले ड्राई करें, then put in your holder, जो भी आपका कवर है या कैप है जहाँ पे भी रखना वहीं पे तब रखें आप। ये तो एक तरीका हो गया ये वाला। दूसरा, शुक्र है इसने ये काम नहीं किया कि बॉयल नहीं किया ब्रश को डिसइनफेक्ट करने के लिए। कभी भी ब्रश को आपने बॉयल नहीं करना है, उससे क्या होता है कि ये जो bristles हैं ये ख़राब हो जाते हैं और ये इसका जो मटेरियल है, हैंडल है, इसके इसमें भी कुछ प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। तो ये काम आपने बिल्कुल नहीं करना। और काफ़ी सॉल्यूशंस हैं हमारे पास। एक मिनट, ये ना इसकी मैं पहले बात बता दूं, इसकी शिकायत कर दूं क्योंकि इसने बोर हो जाना है। ये सबको कह रहा है thank you कि आपने मेरे वीडियोस लाइक किए, बहुत ज़्यादा ये खुश है कि आपने इसको इतना एक्साइटेड था ना सुबह, अभी पता नहीं कौन सा परफ्यूम लगा के बैठा हुआ है मेरे पास, तैयार होके बैठा हुआ है कि मैंने अभी लाइव होना, और इसको ये नहीं पता कि इसके इसको किसने बस देखना है और इसको ये नहीं पता कि इसके पास मैं बैठी हूँ अब। और ये देखें, अब हमने बात की है कि इसको बॉईल नहीं करना आपने। और कुछ हमारे पास सॉल्यूशंस घर में होते हैं, तो एक ऑप्शन हमारे पास है, जैसे कोई भी ब्रांड का आप माउथ वॉश ले लें, उसको आ, किसी में ग्लास में डाल के थोड़ा सा एक जो इसका जो हेड है उसमें डिप हो जाए अच्छी तरह से, उसको 15 मिनट्स तक रखें और ये इससे भी डिसइनफेक्ट हो जाता है टूथब्रश आपका। तो ये दो तीन तरीके मैंने ये बताए हैं आपके, और कुछ मैं आपको एक बहुत मेरा फेवरेट है वो मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि इसको अभी बड़ा मन खुश हुआ जब इसने वो देखा ना, तो इसको लगा कि ये कैसे हो रहा है। तो हमारे पास मीठा सोडा भी बोलते हैं उसको, बेकिंग सोडा भी उसको बोलते हैं। तो आपने क्या करना है, this is one of my favourite, मैं आपको बताती हूँ। तो थोड़ा सा आपने थोड़ी सी क्वांटिटी इसके, जैसे हाफ स्पून मैंने इसमें लिया है, तो I am putting this in my glass, और इसको थोड़ा सा मैंने ग्लास में डाल दिया, जो आप देख लें, थोड़ा सा मैंने इसकी क्वांटिटी डाली है ग्लास में, और ब्रश भी है मेरा। तो ये मेरे पास एक विनेगर है, this is acidic in nature, तो आपने एक कोई भी आपके पास कोई विनेगर पड़ा हुआ है तो वो ले लें। और नॉर्मली जो है कुछ नेचुरल विनेगर्स आते हैं, एप्पल विनेगर होता है या कुछ भी फ्रूट्स के आते हैं, शुगर के आते हैं, उसके शुगर केन के आते हैं या ग्रेप्स के आते हैं vinegar, but normally I use this vinegar to disinfect my toothbrush. तो उसकी क्वांटिटी आपने कैसे लेनी है, थोड़ी सी आप देखिए कैसे इसकी बबल्स रेज होंगे, और ये भी बहुत खुश हो रहा है इसमें देखना आप। I hope it is visible. आप देखें, ये देखिए कैसे इसके बबल्स आए हैं एकदम से, इसके बबल्स भी आए हैं और साउंड भी आई है। तो आपने इसको इसमें थोड़ा सा डाल के थर्टी मिनट्स के लिए, ये देखिए कैसे ये आए हैं, कैसे बबल्स आए हैं इसके। तो आपने इसमें डिप करके रख देना है। तो ये भी एक डिसइनफेक्ट है टूथब्रश को डिसइनफेक्ट करने के लिए, और ये बहुत ही मेरा फेवरेट है। तो इससे बड़े अच्छा क्लीन हो जाता है, कोई भी फूड पार्टिकल्स लगे हैं या कुछ भी लगा है तो, मगर इसमें डिप करने से पहले आप इसको जो है ना, डिप करने से पहले आप इसको अच्छी तरह से वॉश शुरू कर लें, कोई भी फूड पार्टिकल इसके ऊपर ना लगा हो या कुछ toothpaste ना कुछ भी इसके ऊपर लगी हो, तो ये चीज़ें नहीं लगी होनी चाहिए इसके ऊपर। फिर ही आप इसको डिप करके यहाँ पे रखें। डिप करने के बाद हाफ एन आवर इसको लीव कर दें, ऐसे ही छोड़ दें इसको। उसके बाद इसको ड्राई करके, जब भी मैंने बताया बार बार आपको कि आपने ड्राई ज़रूर करना है, ये ऐसा नहीं है कि आप इसको वेट स्टेज पे ही उसको ऐसे रख दें। ड्राई करने के बाद मैंने बताया कि वहाँ पे बैक्टीरियल ग्रोथ नहीं होती है, कुछ भी ऐसे जर्म्स नहीं होते हैं, कोई चीज़ ऐसे नहीं होती है, और इसको करना बहुत ज़रूरी है। और कुछ लोग हाइड्रोजन पेरोक्साइड यूज़ करते हैं, तो।
नहीं अवेलेबल तो वो भी आप डाल के ऐसे डिप करके उसको भी ऐसे रख सकते हो और थोड़ा देर उसको रखें, जैसे 15 मिनट्स इट्स क्वाइट इनफ, वहाँ पे उसमें डाल के रखने। और हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो है, कुछ आपके जो बाथ टब्स हैं या सिंक्स है, वॉश बेसिन है, उनको क्लीन करने के लिए भी वो यूज़ होता है और बहुत अच्छा रहता है वो। आपने कुछ कहना तो नहीं? इसका ना चाय पीने का फिर टाइम हो गया और ये तंग कर रहा है मेरे को, मेरे को जल्दी फिनिश करना पड़ना है। तो एक तो आपको मैंने बताया है कि बॉइलिंग वाटर में नहीं डालना आपने बिल्कुल भी इसको। और ये जो ये मैंने विनेगर और सोडियम बाइकार्बोनेट का आपको बताया फार्मूला, इसमें आप डिसइनफेक्ट कर सकते हैं इसको। आपको मैंने बताया है कि कोई भी माउथ वॉश ले लें, आप डिप करके इसको रखें और कैबिनेट में ऐसे बिल्कुल ही नहीं रखना है इसको। और ये जो बैक्टीरियल ग्रोथ होने के चांसेस होते हैं। और एक बहुत इंपॉर्टेंट मैं आपको बात बता रही हूँ कि जैसे थ्रोट इन्फेक्शन हो जाती है या कोई भी गले की, तो स्पेशली कोई भी इन्फेक्शन हो गई, जैसे इसको अभी गले की बहुत इन्फेक्शन हुई हुई है, तो मैंने क्या करना है कि इसका जो टूथब्रश है ना वो मैंने इसको अब वो फेंक और नया इसको दे देना है। तो बेस्ट फार्मूला यही है कि जब भी आपकी थ्रोट प्रॉब्लम होती है, क्योंकि नॉर्मली लोगों की कंप्लेंट होती है अभी थोड़े दिन पहले तो गला ख़राब होया था, अब फिर हो गया, ये क्यों हो गया, गला क्यों ख़राब होता है बार बार? तो यही होता है कि आप ओरल कैविटी में वही अपना ब्रश जो है जिस पे जर्म्स लगे हुए हैं, ऑलरेडी उसमें इन्फेक्टेड है आपका टूथब्रश है, उसको दोबारा दोबारा आप यूज़ कर रहे हैं, इसलिए आप बेटर है कि आप उसको थ्रो कर दें और अपना ब्रश नया लें। या फिर मैंने जो आपको फार्मूला बताया है कि ये वाला जो मैंने सो, ये बताया मीठे सोडे का आपको फार्मूला और विनेगर का जो बताया ना फार्मूला, ये बेस्ट है। तो नॉर्मली मैं यही करती हूँ हमेशा, ठीक है। मैं तो कह लो कि एक दो दिन के बाद मैंने करना ही करना है इसको, तो आप इसको ज़रूर करें और डिसइनफेक्ट करें जब भी थ्रोट इन्फेक्शन हो या कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी जैसे मगर जैसे जॉन्डिस वगैरह सी कुछ प्रॉब्लम्स हो जाती हैं तो आप थ्रो ही कर दें उस ब्रश को और नया ब्रश लगे, क्योंकि आपकी रिकवरी हो गई है, आप फिर वो मुँह में डाल रहे हो। और कोरोना का कितना हुआ हुआ है, कितना हुआ, तो ओरल कैविटी जो है ना हमारी, ये बहुत ज़्यादा हमें इसका मतलब कि केयर करनी चाहिए, इसको निगलेक्ट बिल्कुल नहीं करना चाहिए। हम आजकल देखें कि कितना हम वेजिटेबल्स वो को वॉश करके धो कर खा रहे हैं, हर चीज़ को स्टरलाइज करके, डिसइनफेक्ट करके, स्टरलाइज करके खा रहे हैं। तो ये जो अब आ, अगर ओरल कैविटी में जो आपने टूथब्रश लेके जाना है मॉर्निंग में, आपने इसको करना है, इसी को आपने डिसइनफेक्ट नहीं किया तो आपको रिकरेंस जो है थ्रोट इन्फेक्शन की बार बार होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। So you must take care कि आपने ये ब्रशिंग जो है इसका पूरा ध्यान रखना है। और टी टू की तरफ से और मेरे।
हाँ, हम दोनों की तरफ से ऑल द बेस्ट विशेस। और ये बहुत ज़्यादा खुश हो रहा है। और अगर आपके कोई भी क्वेश्चंस हैं वो आप नीचे कमेंट में ज़रूर डालें। आ, अगर अभी आपने पूछने हैं तो अभी आप पूछ सकते हो मेरे से, और नीचे नहीं तो कमेंट में ज़रूर छोड़ें ताकि जो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको उनके आंसर दे सकूं और बता सकूं और गाइड कर सकूं। और सुबह की ये एक मेरे पास ना बुक पड़ी हुई थी, मैं भी ये, ये भी शेयर कर लूँ कि we all are preparing, we all dentist are preparing to restart our clinic. जब भी we are all waiting for our guidelines, और हमें ये है कि हमने सेफ्टी मेजर पूरे करके फिर अपने क्लिनिक स्टार्ट करने हैं। Every day, every day we are receiving so many calls कि हमारे टूथेक हो रही है, हमें प्रॉब्लम हो रही है, कब ओपन हो रहा है। We can't open at now. हमें पूरी प्रेपरेशन करके, मे-, मेरे को लगता है कि जितने भी doctor hard work to upgrade their protocols, जो भी हमारी गाइडलाइंस आ रही हैं उनको देख के हम अपना काम स्टार्ट करेंगे। एंड जैसे ही आप देखें कि two years back I enrolled myself for online course जिसमें ये था infection control for health care professions, ये बुक है मेरे पास। मगर अब मेरे को, मैं इसको पढ़ रही थी और मेरे को लगता है कि मेरे को और, आ, कुछ इतना कुछ आ गया है, इतनी अभी केयरफुली हमें काम करना पड़ रहा है। और बी केयरफुल और अपग्रेड करना है हमें अपने आप को, और फिर ही हम आपका काम कर सकेंगे। एंड उतनी देर तक be careful and take care of your oral health and say bye to everyone. और फिर हम मिलेंगे कुछ नई टिप्स लेके। एंड स्टे एट होम और अपना ख्याल रखें और सी यू सून। जय हिंद, थैंक यू।